दोस्तों, पटना को नए साल में बड़ी सौगात मिलने वाली है। दानापुर बिहटा एलिवेटेड रोड का निर्माण जनवरी के दूसरे सप्ताह में शुरू होगा। यह एलिवेटेड रोड सैंतीस करोड़ रुपए से बनाया जाना है। आपको बताएं कि पटना से बक्सर वाले फोर लेन के लिए यही एक अलाइनमेंट बाकी है जो कि दानापुर से बिहटा एलिवेटेड रोड का निर्माण नहीं हो पाया था। इसका निर्माण 2025 तक पूरा करने का लक्ष्य है। यह इस शहर का सबसे बड़ा एलिवेटेड रोड होगा। इसके निर्माण के लिए टेंडर मूल्यांकन कर लिया गया है। कंपनी को यह काम ढाई वर्ष में पूरा करने का लक्ष्य दिया गया है। इसी कंपनी को अगले 10 साल तक एलिवेटेड रोड का मेंटेनेंस भी करना है। इसकी लंबाई पच्चीस दशमलव शून्य आठ किलोमीटर होगी। आपको बताएं कि Danapur Bihta Koilwar four lane elevated highway project से दिल्ली जाने के लिए पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर जाने में अब सिर्फ दो घंटे का समय ही लगेगा, जबकि पटना से निर्माणाधीन बिहटा एयरपोर्ट पहुंचने में 20 मिनट लगेगा। आपको बता दें कि दानापुर खगौल रेलवे ओवरब्रिज से बिहटा तक एलिवेटेड रोड पर चढ़ने के लिए चार जगहों पर रैंप होगा। शहर के सगुना मोड़ से आने वाले वाहन दानापुर स्टेशन के पास इस एलिवेटेड रोड पर चढ़ पाएंगे। ऐसे ही शिवाला मोड़ पर बिहटा एयरपोर्ट के पास और बिहटा सरमेरा हाईवे से इस एलिवेटेड रोड पर चढ़ने की व्यवस्था रहेगी। आपको बता दें कि इसका निर्माण प्रधानमंत्री पैकेज के तहत कराया जा रहा है। तो वहीं राज्य सरकार ने परियोजना के लिए जमीन अधिग्रहण पर चार सौ छप्पन करोड़ रुपए खर्च किए हैं। परियोजना के लिए दानापुर में रेलवे की जमीन अधिग्रहित की जा रही है। इसके एवज में राज्य सरकार हार्डिंग पार्क की जमीन रेलवे को दे रही है। यह elevated road Digha AIIMS elevated road से बिहटा तक बनाया जाएगा। हालांकि यह परियोजना Patna Ara Buxar four lane highway का एक भाग है, लेकिन इससे पटना को बिहटा एयरपोर्ट से सीधी कनेक्टिविटी मिलेगी। बिहटा एयरपोर्ट जाने के लिए टनल बनाकर एट ग्रेड लिंक रोड बनाया जाना है। आपको बताएं कि दानापुर खगौल रेलवे ओवरब्रिज से बिहटा तक एलिवेटेड रोड बनाया जाएगा। शेष चार किलोमीटर का हिस्सा जमीन पर बनाया जाएगा। बिहटा से कोइलवर के बीच एक अंडरपास और चार बड़े पुल बना दिए जाएंगे, जबकि शिवाला से बिहटा तक मौजूदा सड़क में चार जगहों पर रीअलाइनमेंट बनाया जाएगा। यह चार जगह नेउरा, पैनाल, कन्हौली और विशनपुरा होंगे, जिसके बनने से पटना से बक्सर सीधे तौर पर जुड़ जाएगा, यानी कि फोर लेन से जुड़ जाएगा। और इसके बाद पटना से बक्सर होते हुए लखनऊ और दिल्ली तक बड़ी आसानी से पहुंचा जा सकता है।